नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल दोस्तों। मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आप सभी का Political science adda के इस YouTube channel पर स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड बेसिक टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स से हो या फिर आप साइंस से ही क्यों ना हो, ये टॉपिक कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप India में अगर रहते हो तो आपको ये पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि India का कौन सा states कहाँ लाई करता है, वो किस डायरेक्शन में है। लेकिन India के अंदर रह रहे ज़्यादातर लोगों को यही नहीं पता कि वो कहाँ रहते हैं, किस डायरेक्शन में जो उनका स्टेट है वो किस डायरेक्शन में है। लेकिन आज के बाद ये आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। कॉपी पेन ले लीजिए, नोट्स बना लीजिए और याद कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक टॉपिक है। अगर आप आज भी नहीं पढ़े तो मुझे नहीं लगता कि आप कभी फिर पढ़ोगे। तो कॉपी पेन लेके लिखना स्टार्ट करिए। सबसे पहले हम जानेंगे कि India के अंदर टोटल states कितने हैं। तो India के अंदर अट्ठाईस states हैं और आठ यूनियन टेरिटरीज हैं। और India को सिक्स जोन में डिवाइड किया गया। जोन का मतलब इलाका, क्षेत्र कह लो। तो सबसे पहला हम देखेंगे north zone. जो north zone का इलाका है, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और हरियाणा आता है। साथ ही साथ यहाँ पर जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली, चंडीगढ़, ये कुछ यूनियन टेरिटरीज यहाँ पर हैं। आपको पता ही होगा पंजाब और हरियाणा का कैपिटल चंडीगढ़ ही है। जो चंडीगढ़ सिटी है वो इन दोनों का ही कैपिटल है, पंजाब और हरियाणा का। मूव करते हैं हमारे ईस्ट जोन की तरफ। ईस्ट जोन के अंदर हमारा बिहार, ओडिशा, इसे उड़ीसा भी कहा जाता है, झारखंड और वेस्ट बंगाल आता है। यहाँ पे कोई यूनियन टेरिटरी नहीं है। वेस्ट जोन की तरफ हम देखें तो यहाँ पर राजस्थान, गुजरात, गोवा और महाराष्ट्र आता है। और यहाँ पर हमें कुछ यूनियन टेरिटरीज देखने को मिलेंगी, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu. South zone की तरफ अगर हम मूव करते हैं तो यहाँ हमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु देखने को मिलता है। यहाँ पे भी कुछ यूनियन टेरिटरीज हमें देखने को मिलेंगी, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, ये कुछ हैं। सेंट्रल जोन, ये किसी को भी नहीं पता होगा। सेंट्रल जोन के अंदर हमारे दो states मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ आते हैं।
यहाँ पर हमें आसाम, सिक्किम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश देखने को मिलता है। ये डायरेक्शंस याद होना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये डायरेक्शंस हमें पता होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारी ज़रूर देखिए, और भी पार्ट्स बने हैं उनको ज़रूर देखिए, आपकी नॉलेज बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।